हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Abhishek. Welcome to ShortCut INFORMATION. Central government हाल ही में नए बन रहे Parliament building की कुछ फोटो जारी की है। आइए जानते हैं नए बन रहे Parliament building के बारे में। प्राइम मिनिस्टर narendra modi ने 10 दिसंबर 2020 को इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था। इसको बनाने में 971 करोड़ रुपए लगे हैं, जिसमें इसके कंस्ट्रक्शन के साथ साथ सेफ्टी इक्विपमेंट और दूसरे फीचर्स शामिल हैं। इस बिल्डिंग का इसी साल मार्च में उद्घाटन किया जाना है। इस बिल्डिंग को बढ़ते हुए इलेक्टेड एमपी की संख्या को ध्यान में रखकर बनाया गया है। पिछले साल pm narendra modi ने इस बिल्डिंग के ऊपर लगे नेशनल एम्बलेम का उद्घाटन किया था। आइए जानते हैं इस new parliament building के कुछ फीचर्स के बारे में। इस बिल्डिंग में लोकसभा के 888 एमपी और राज्यसभा के तीन सौ चौरासी एमपी की बैठने की जगह है। इसके साथ ही इस Parliament building में एक हजार तीन सौ बयासी लोग एक साथ बैठ सकते हैं जब Parliament की ज्वाइंट सेशन बुलाई जाएगी। इस Parliament को ऐसे डिजाइन किया गया है जो मॉडर्न इंडिया के डाइवर्सिटी को दर्शाता है। New Parliament के कमेटी रूम में नए टेक्नोलॉजी जैसे ऑडियो विजुअल सिस्टम लगाया गया है। इसमें एक बड़ी सी लाइब्रेरी भी बनाई गई है जिसमें बुक्स के साथ साथ अन्य आर्काइव मटेरियल भी होंगे। इस बिल्डिंग का जो सेंट्रल लॉज है वह ओपन है और उसमें नेशनल ट्री यानी बनियान ट्री लगाई गई है। इस बिल्डिंग में बहुत सारी अल्ट्रा मॉडर्न ऑफिस बनाई गई है जिसमें बहुत ही सिक्योर और एफिशिएंट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इंस्टॉल है। तो ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।